मैं तो ये मानता हूँ अगर facts की बात की जाए कि पुरान वेद का हिस्सा है या नहीं तो जहां तक हमने अपने गुरकुलों में आचारियों से पढ़ा है तो पुरान तो वेद का हिस्सा हमको नहीं पढ़ाया गया और यदि पुरानों का वलोकन भी किया जाए जैसे अंकुर प्रभुजी ने और प्रभुजी ने भी बताया कि राधा शब्द का वेद में तो वर्णन नहीं है महाभारत में भी वर्णन नहीं है हाँ भ्रम वैवर्त पुराण में राधा का वर्णन जरूर है परन्तु राधा का वर्णन होने के साथ साथ उसमें बहुत सारी ऐसी आपत जो मानवियता की दृष्टी से स्विकार यह नहीं है और इतना कॉंट्राडिक्षन है यदि हम श्रीव पुरान उठा करके देखें तो उसमें शिव जी का तो महिमामंदन है परन्तु उसमें भगवान स्रीक्रिष्ण और विष्णु का एक दास उस्वरूप दिखाया भागवत पुरान उठा करके देखें तो भगवान स्रीक्रिष्ण को ही सूपर गौड और बाकी सब सैमी गौड तो यह जो कॉंट्राडिक्षन है मैं समझता हूं कि यह साफ दिखाया जाता इससे प्रतीत होता है कि भगवान स्रीक्रिष्ण अपने आप में एक बहुत उचा स्रेश्ट व्यक्तितु है जो हम सब के लिए अनुसरन करने के योग है वो हम सब के लिए एक आइडियल है कि हम उनकी भगवत गीता को पढ़ें भगवत गीता को सुनें जिस भगवान स्रीक्रिष्ण अरजून को माध्यम बना करके हम सब को दिया ताकि हम उस भगवत गीता को जीवन में धारण करके अपने जीवन को उतक्रिष्ट शिखर पर पहुँचाएं वो भगवान स्रीक्रिष्ण का यदि कोई दोहन करेगा चैत्र का तो मैं तो ऐसी पुस्तक को मानता नहीं। हो सकता है कि उसमें बहुत सारी अच्छी बाते हों लेकिन अगर उसमें कुछ गलत है तो मैं यह जरूर मानूंगा कि वो कालांतर पर मिलावट कर दी गई है जो हमारे लिए स्विकार नहीं है for exclusive and insightful videos subscribe to our new channel ABP Live Premium